Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल पर आपको MSc physics entrance exam से रिलेटेड सारी जानकारी उपलब्ध कराई जाती है और भी ग्रेजुएशन Physics से रिलेटेड काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स यहाँ पर डिस्कस किए जाते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको सारी वीडियो की लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। और यदि आपने हमारी प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी है तो आप उन्हें पर आई बटन के द्वारा जाके देख सकते हैं। आज अपन इस वीडियो में बात करने वाले हैं cuet exam 2022 के बारे में। तो जैसा कि आप सभी को याद है, cuetexam 2022 के एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पर स्टार्ट हो गए हैं। यदि आपने अभी तक एप्लीकेशन फॉर्म नहीं भरा है तो आप उसे 6 मई 2022 से पहले भर सकते हैं। आज अपन इस वीडियो में बात करेंगे कि central university of South Bihar आपको यहाँ पे कौन-कौन से कोर्सेज ऑफर कर रही है for under graduation for cuetexam 2022। यानी कि यदि आप central university of South Bihar में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपके लिए कौन-कौन से यूजी के कोर्सेज अवेलेबल है central university of South Bihar में, उन कोर्सेज के लिए eligibility क्या है, कौन से टेस्ट आपको देने होंगे, किन सब्जेक्ट के टेस्ट आपको देने होंगे उन प्रोग्राम में एडमिशन के लिए, और कोर्स का नाम क्या है, ये सब बातें अपन इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो आप देख सकते हैं central university of South Bihar जो तो जो पहला कोर्स यहाँ पे ऑफर कर रही है central university of South Bihar वो है BA Bed. इसके अंदर 4 साल का इंटीग्रेटेड कोर्स यहाँ पे होगा BA Bed का, जिसके लिए आपको जो यहाँ पे टेस्ट देने होंगे सेक्शन फर्स्ट में लैंग्वेज टेस्ट यहाँ पे कंपलसरी है, जिसके अंदर इंग्लिश कंपलसरी है। सेक्शन सेकंड जो कि डोमेन स्पेसिफिक होगा, जिसके अंदर आपको teaching aptitude, history plus geography plus political science plus economics ये आपको वहाँ पे टेस्ट देने होंगे for art science commerce stream. और यदि अपन बात करें सेक्शन थर्ड तो वो जनरल टेस्ट यहाँ पे होगा जो भी यहाँ पे कंपलसरी है। 10+2 इसके लिए अपन eligibility देख लेते हैं। तो 10+2 in examination in any stream from the recognized board university with at least 50% marks and 45% marks for SC, ST, PWD candidate। तो ध्यान रखिएगा 50% मार्क्स यहाँ पे रिक्वायर्ड है जनरल कैटेगरी, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए, और 45% मार्क्स यहाँ पे रिक्वायर्ड है SC, ST, PWD candidate के लिए, चाहे वो किसी भी स्ट्रीम से हों वो इस कोर्स के लिए अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। जो नेक्स्ट कोर्स यहाँ पे ऑफर करती है वो है BSc Bed। ये भी 4 साल का इंटीग्रेटेड प्रोग्राम है, ये भी आप central university of South Bihar से यहाँ पे कर सकते हैं। इस कोर्सेज में अच्छा है कि आपकी बीएससी के साथ यहाँ पे बीएड भी कंप्लीट हो जाती है। सेक्शन फर्स्ट में आपको लैंग्वेज टेस्ट देना होगा जिसके अंदर इंग्लिश कंपलसरी है। सेक्शन सेकंड जो उसके अंदर teaching aptitude, physics, chemistry plus biology या फिर मैथमेटिक्स फॉर साइंस स्ट्रीम, और जो सेक्शन थर्ड है उसके अंदर जनरल टेस्ट आपको यहाँ पे देना होगा जो कि यहाँ पे कंपलसरी है। इसके लिए जो eligibility की अपन बात करें तो वो है यहाँ पे 10+2 equivalent examination in science stream. तो साइंस स्ट्रीम यानी कि ट्वेल्थ आपकी साइंस की होनी चाहिए, जिसके अंदर 50% मार्क्स आपके लिए रिक्वायर्ड है जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए, एंड 45% मार्क्स जो रिक्वायर्ड है वो SC, ST, PWD candidate के लिए। ये जो वेबसाइट है इसकी लिंक आपको मैं डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, जहाँ से आप इसे डिटेल में स्टडी कर सकते हैं।
और अपन यहाँ पे बात करें appearing in specified paper is mandatory as a marks of section first A third will be taken into consideration for preparing merit list. तो ध्यान रखिएगा तीनों सेक्शन के मार्क्स यहाँ आपको साथ में मिलाकर ही मेरिट लिस्ट को प्रिपेयर किया जाएगा। नेक्स्ट जो कोर्स यहाँ पे ऑफर करती है central university of south Bihar वो है B L L B honours. ये भी पाँच साल का इंटीग्रेटेड कोर्स है जिसके अंदर आप B L L B honours यहाँ पे कर सकते हैं। इसके लिए जो आपको सेक्शन फर्स्ट में टेस्ट देना होगा वो है इंग्लिश कंपलसरी। सेक्शन सेकंड जो होगा उसमें legal studies plus accountancy plus business studies plus economics commerce, या फिर जो दूसरा है उसके अंदर है legal studies plus history plus political science plus economics for arts stream. Commerce stream के लिए मैंने आपको ऊपर वाला बता दिया है। फिर यदि अपन बात करें साइंस स्ट्रीम की तो उसके अंदर है legal studies, physics, chemistry, biology या फिर मैथमेटिक्स फॉर साइंस स्ट्रीम। और जो सेक्शन थर्ड है उसके अंदर आपको जनरल टेस्ट यहाँ पे देना होगा। इसके लिए भी जो रिक्वायर्ड मार्क्स है वो है fifty forty five percent marks. और यहाँ पे जो बाकी अदर कैटेगरी के स्टूडेंट है जैसे कि एस सी एस टी, उन्हें यहाँ पे पाँच परसेंट का रिलैक्सेशन है। तो ये तीन कोर्सेज यहाँ पे central university of south Bihar आपको ऑफर करती है। पहला जो कोर्स है वो है बी ए बी एड, दूसरा जो कोर्स है वो है BSc Bed और जो तीसरा कोर्स है वो है B A honours, B A L L B honours. ये तीन कोर्सेज यहाँ पे central university of south Bihar आपको ऑफर करती है। आप इसके बारे में डिटेल में और स्टडी कर सकते हैं। मैं आपको डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करा दूंगा। आराम से आपको जिस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है आप उसकी वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं, कोर्स वहाँ पे चेक कर सकते हैं कौन कौन से कोर्सेज अवेलेबल है। आज अपन ने बात करी central university of south Bihar की, इससे पहले मैं बात कर चुका हूँ central university of Haryana की। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आप उसे मेरे चैनल पर जा करके देख सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में अपन बात करेंगे किसी और सेंट्रल यूनिवर्सिटी के बारे में। जिस सेंट्रल यूनिवर्सिटी के बारे में आप डिटेल में जानना चाहते हैं मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। Thanks for watching, please like से subscribe my YouTube channel.